चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास सेवेंथ साइंस का चैप्टर मोशन एंड टाइम का क्वेश्चन नंबर फोर्थ। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है दो स्टेशंस हैं, तो यह है हमारा पहला स्टेशन एंड ये हमारा है दूसरा स्टेशन, ठीक है। इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो हमें गिवन है 240 किलोमीटर, ठीक है। तो जो ये डिस्टेंस है ये है 240 किलोमीटर, करेक्ट। अब देखिए एक ट्रेन है, एक ट्रेन है यहाँ पर, और जो ये ट्रेन है ना वो फोर आवर्स में, यानी कि वो लगाता है time four hours and four hours में स्टेशन ए से स्टेशन बी पर पहुँच जाता है, ठीक है। तो इस स्टेशन से इस स्टेशन के बीच का डिस्टेंस है 240 किलोमीटर, और जो ये ट्रेन है ये फोर आवर्स में इस स्टेशन से इस स्टेशन पर पहुँच जाता है। तो हमने बताना है कि इस ट्रेन का स्पीड कितना होगा, ठीक है। तो हमने इस ट्रेन के स्पीड को कैलकुलेट करना है। तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। अब देखिए students, station A and station B का जो डिस्टेंस है वो है 240 किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर डिस्टेंस हमें गिवन है 240 किलोमीटर एंड जो टाइम लग रहा है ट्रेन के द्वारा स्टेशन ए से
स्टेशन बी पर पहुँचने पर जो टाइम लग रहा है।
वो लग रहा है फोर आवर्स, तो टाइम यहाँ पर है फोर आवर्स, ठीक है। हमने स्पीड निकालना है, ठीक है, हमने स्पीड को कैलकुलेट करना है। अब देखिए स्टूडेंट्स, जो स्पीड होता है ना, जो स्पीड होता है वो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, है ना। तो स्पीड को निकालने के लिए हम डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड करेंगे, ठीक है। देखिए डिस्टेंस यहाँ पर है 240 किलोमीटर, इन दोनों स्टेशंस के बीच का जो डिस्टेंस है वो है 240 किलोमीटर, तो डिस्टेंस की जगह पर आएगा 240 किलोमीटर, ठीक है। अपॉन में हमने टाइम को लिखना है। स्टेशन ए से स्टेशन बी पर पहुँचने के लिए ट्रेन को टाइम लगता है फोर आवर्स, तो हम टाइम की जगह पे लिखेंगे फोर आवर्स, ठीक है। तो अब हम टाइम से डिस्टेंस को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास में ट्रेन का स्पीड आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए फोर से जब हम 240 को डिवाइड करेंगे, फोर से जब हम 240 को डिवाइड करेंगे तो देखिए फोर सिक्स जो होता है ट्वेंटी फोर, माइनस करने पर बचेगा जीरो, यहाँ पर ये जीरो है, ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। फोर जीरो जा होता है जीरो, ठीक है। तो जब हमने फोर से 240 को डिवाइड किया तो हमारे पास में आ गया 60। तो जब हम फोर से 240 को डिवाइड करेंगे तो आएगा 60, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास में ट्रेन का स्पीड आ गया 60 किलोमीटर पर आवर, ट्रेन का स्पीड आ गया 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो स्पीड ऑफ ट्रेन हमारे पास में आ गया 60 किलोमीटर पर आवर, और ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर, ठीक है ना। यहाँ पर हमने जो ट्रेन का स्पीड है वो कैलकुलेट कर लिया, ठीक है।